वो दिल परमेश्वर नरम किए जाएं। परमेश्वर pavitra aatma हमको सिर से लेके पांव तक हमें भरिए। परमेश्वर इस वचन को आपके हाथ में देते हैं, हमसे बात कीजिए परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमेन आमेन। आ, पिछले हफ्ते आ, से परमेश्वर एक बात मेरे दिल पे डाल रहा था जो मैं चाहती हूँ आप सबके साथ बांटने के लिए। एक्चुअली जब भी वर्शिप होता है, जब भी आराधना करते हैं, परमेश्वर कोई ना कोई वचन मेरे दिल पे डालता है। इसलिए मैं कहती हूँ वर्शिप मिस नहीं करना, क्योंकि ये एक ऐसा समय रहता है जब हम परमेश्वर के साथ कनेक्ट बनाते हैं। सब लोग जिंदा हैं? यस, तीन चार लोग। कौन कौन जिंदा है? कौन कौन खुश है? किस किस को परमेश्वर की उपस्थिति महसूस हुई? आमेन, हालेलुया। उस चीज के लिए परमेश्वर का एक बार धन्यवाद दे तालियां बजा के। पिछले हफ्ते एक्चुअली परमेश्वर ने एक वचन मेरे दिल पे डाला और आ, मैं उसके बारे में प्रेयर कर रही थी, परमेश्वर ये बांटना है कि नहीं बांटना है। और जितनी देर मैं प्रेयर कर पाई उसको बांटने का मौका हट गया। तो मगर कल रात को फिर से परमेश्वर ने ये वचन मेरे दिल पे डाला और मैं आज सुबह भी प्रेयर कर रही थी, परमेश्वर ये वचन बांटना है कि नहीं। आज सुबह भी, आज अभी वर्शिप में परमेश्वर ने ये बात एक बार और मेरे दिल से मुझसे बात किया वचन के द्वारा, तो मैं आपके साथ इसको बांटूंगी। पिछले संडे जब हम चर्च आ रहे थे, हमारे घर के बाहर एक छोटी सी कैरी बोलते हैं, क्या है कैरी ना, छोटी सी कैरी है। तो उस आधी कैरी में पुदीना भरा हुआ है, बहुत सारा पुदीना है, और उसके आधे में घास और जो बोलते हैं ना झाड़ियाँ, घास फूस है, और उसके बीच में एक क्या बोलते हैं जंगली जो आ, आ, पौधे बोलते हैं, जंगली पौधे हैं। तो मेरे को टाइम नहीं मिलता उसको क्या बोलते हैं साफ करने का या संभालने का। तो संडे को जब हम आ रहे थे, वो जो घास फूस था, जो जंगली पौधे थे, उसके बीच में एक पीले रंग का फूल था। तो मैं सोच रही थी घर के बाहर लगा है, उस जंगली पौधे में भी मैं सुंदरता ढूंढने की कोशिश कर रही थी। तो मैंने कहा वाह, जंगली पौधे में भी देखो कितना सुंदर फूल हो सकता है। बिना बात के हम जंगली पौधों को बदनाम करते हैं, ये भी तो सुंदरता देते हैं। फिर मैं सोचा वो फूल लेके मैं सूंघ लूं।
मगर जब मैं फूल उठाने लगी तब मेरे दिमाग में आया, ये तो एलर्जी दे सकता है, ये नाक में कोई प्रॉब्लम कर सकता है, मैं छूऊंगी तो हाथों में कोई प्रॉब्लम कर सकता है। फिर मेरे दिमाग में समझ में आया, अच्छा जंगली पौधा चाहे सुंदर दिखे, जंगली पौधा ही है। और ये चीज़ जब मेरे मन पे आया, जब मैं यहाँ वर्शिप पे आई, परमेश्वर ने एक वचन के द्वारा मुझसे बात किया। ये हम ढूंढेंगे, निकालेंगे मत्ती उसके तेरह में और चौबीस से। मत्ती का तेरह चौबीस से। वर्शिप टीम, अच्छा आप ऑलरेडी बैठ गए ना, I know बहुत थक जाते हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं। परमेश्वर का आशीष आप सबके ऊपर हो। साबी खुश हो जा। साबी के लिए सब लोग प्रार्थना कर रहे हैं, इनके परिवार के लिए हम उसको प्रार्थना में याद रखें। आइए मत्ती तेरह उसका चौबीस से। यीशु ने उन्हें एक और दृष्टांत दिया, स्वर्ग का राज्य उस मनुष्य के समान है जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया, पर जब लोग सो रहे थे तो उसका शत्रु आकर गेहूं के बीच जंगली बीज बोकर चला गया। जब अंकुर निकले और बालें लगीं तो जंगली दाने के पौधे भी दिखाई दिए। इस पर गृहस्थ के दासों ने आकर उससे कहा, हे स्वामी, क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज न बोया था? फिर जंगली दाने के पौधे उसमें कहाँ से आए? उसने उनसे कहा, ये किसी शत्रु का काम है। शत्रु हमारे लाइफ में भी, परमेश्वर के राज्य में भी एक शत्रु है। दासों ने उससे कहा, क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उनको बटोर लें? उसने कहा, नहीं, ऐसा ना हो कि जंगली दाने के पौधे बटोरते हुए तुम उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो। कटनी तक दोनों को एक साथ बढ़ने दो, और कटनी के समय मैं काटने वाले से कहूंगा कि पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर जलाने के लिए ले ले, आ, उनके गट्ठे जलाने के लिए लिए जलाने के लिए उनके गट्ठे बांध लो और गेहूं को मेरे खेत में खत्ते में इकट्ठा करो। तो ये जो कहानी ऐसी कहती है कि अच्छे जो बीज हैं, बोने वाले ने अच्छे बीज बोए, मगर शत्रु ने आकर जंगली बीज बो दिए। मगर अगर जंगली पौधे उखाड़ दिए तो अच्छे वाले पौधे भी उसके साथ उखड़ जाएंगे।
तो जो खेत का मालिक है वो कहता है दोनों को उगने दे, और जब कटनी का समय आएगा जो जंगली पौधे हैं उनको बटोर कर मैं आग में जला देंगे, और जो अच्छे वाले वो मेरे खत्ते में मेरे पास होंगे। ये परमेश्वर के राज्य के जैसा है। परमेश्वर ने अच्छे बीज बोए, मगर उसके बीच में शत्रु ऐसे लोग भी ले आता है जो उन बीजों को या उस कटनी को खराब करना चाहता है। जंगली पौधों की क्या विशेषता होती है, या ये जो जंगली पौधे हैं क्या होते हैं? इसको अंग्रेजी में वीड्स बोलते हैं। वीड्स, बोलिए वीड्स, वीड्स, ठीक है। ये सिर्फ वो नशा वाला वीड नहीं, इन, इन सब जंगली पौधों को वीड्स बोलते हैं। तो मैं इसके बारे में देख रही थी कि जंगली पौधे की क्या खासियत होती है। जो जंगली पौधा है वो ऐसी कोई चीज देता नहीं है जिसकी कोई वैल्यू हो, जिसका कोई फायदा हो या उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। परमेश्वर का राज्य भी ऐसा है कि ऐसी ऐसी कटनी परमेश्वर ने रखी है, ऐसे लोग परमेश्वर ने रखे हैं जो फल लाते हैं, मगर उस बीच, बीच में परमेश्वर के राज्य में ऐसे लोग भी शैतान के द्वारा इस्तेमाल होते हैं जो ये जंगली पौधों की तरह है, जिनके अंदर कोई फायदे का फल नहीं होता। वो देखने में जंगली पौधे कभी-कभी उनके फूल बड़े खूबसूरत लगते हैं, मगर उन फूलों को भी अगर सूंघ लिया जाए तो हमारे शरीर के लिए खराब हो सकता है। तो उसी तरीके से ये कुछ लोग भी जिनको शैतान इस्तेमाल करता है ऐसे होते हैं। मैं ऐसे जंगली पौधों के बारे में आपको क्यों बता रही हूँ? क्योंकि ये जो जंगली पौधे हैं, जैसे ये जंगली पौधे दूसरों को बढ़ने नहीं देते, जब ये जंगली पौधे फैल जाते हैं दूसरे पौधों को दबा देते हैं, वैसे ही शैतान द्वारा इस्तेमाल किए गए लोग जो परमेश्वर में बढ़ने हैं, जो परमेश्वर के राज्य में जाने हैं, उनकी भी बढ़ोतरी को या उनको भी दबा के मार देते हैं। हम कई बार सोचते हैं कि अगर ये क्रिश्चियन ऐसा कर रहा है तो मैं भी कर सकता हूं, अगर ये मेरा बगल वाला गलत कर रहा है, वो मसीह है और वो स्वर्ग जा रहा है, तो मैं भी कर सकता हूं। परमेश्वर कहता है नहीं, जब तक परमेश्वर आएगा जंगली पौधे और अच्छे पौधे दोनों साथ में बढ़ते रहेंगे। तो हम इस गलत फहमी में जंगली पौधों के दबाव में ना आ जाएं, उनकी सुंदरता को देखकर उनके दबाव में ना आ जाएं।
जंगली पौधे की दूसरी खासियत, ये सबसे जल्दी बढ़ते हैं। अगर आपने देखा है, आप आ, क्या बोलते हैं, किसी भी मिट्टी वाली जगह को थोड़ी देर भी छोड़ दो, बड़ी जल्दी उसके ऊपर जंगली पौधे आ जाते हैं। मगर कोई ऐसा फूल या फल आपको अगर बढ़ाना हो, उगाना हो, उसको बड़ा उसका देखभाल करना पड़ता है। मगर जंगली पौधे बड़ी जल्दी दिख जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तीसरी चीज, ये दूसरे पौधों को दबा देते हैं। चौथी चीज, ये पॉइजनस होते हैं, जहरीले होते हैं। कई बार परमेश्वर के राज्य में ये जो जंगली पौधे जैसे लोग, वो जहरीले होते हैं। उनके ऊपर कई बार सांप का काम चल रहा होता है और वो सांप का जो विष है दूसरों तक भी उसको दबा सकता है या दूसरों को भी हानि पहुंचा सकता है। पांचवी चीज, ये जो जंगली पौधे हैं, पेस्ट जो बोलते हैं, या चूहे, कीड़े मकोड़े और बीमारियों के लिए एक जगह बनते हैं। इन जंगली पौधों के वजह से चूहे, कीड़े मकोड़े और क्या बोलते हैं ऐसे जानवर आ जाते हैं जो खेत को खराब करते हैं। ये चूहे, कीड़े मकोड़े, ये जानवर क्या दिखाते हैं? दुष्टात्मा के काम। जहां पर ऐसे जंगली पौधे होते हैं वहां दुष्टात्मा के काम आने लगते हैं। क्यों ये जंगली पौधे अच्छे नहीं हैं? जो दूस-, आखिरी चीज है एलर्जीज। ये एलर्जी वाली बात तो आजकल मुझे बहुत ज़्यादा समझ में आने लगी है। इसको अगर सूंघ लो, ये कोई है ना कांग्रेस घास बोलते हैं शायद उसको, घर के आसपास उग जाए तो छींकें आने लगती हैं, पता है? अरे सिर्फ इंद्रजीत को पता है, और किसी को कांग्रेस घास का पता है? दो, तीन, चार, पाँच, ये अगर घर के पास उगने लग जाए तो एलर्जी होने लगती है, छींकने लगते हैं, तबीयत खराब होती है। तो जैसे ये जंगली पौधे हमारे लिए अच्छे नहीं हैं, हानिकारक हैं, वैसे ही शैतान ये जो बीज बोता है, ऐसे लोगों में जो काम करता है, परमेश्वर के राज्य के लोगों के लिए भी ऐसे जो लोग हैं, ऐसी जो दुष्टात्माएं हैं, परमेश्वर के राज्य के लोगों के लिए भी अच्छी नहीं है। मैं ये बात आपको आज क्यों बता रही हूं? क्योंकि हम गलतफहमी ना खाएं। हम कभी-कभी कुछ ऐसे मसीहों को देखकर कि उनका जीवन तो ठीक नहीं है, वो भी तो हर रोज चर्च आ रहे हैं, वो भी तो परमेश्वर के राज्य में काम कर रहे हैं, तो वो ऐसे ऐसे काम करके भी अगर स्वर्ग जा रहे हैं तो मैं भी उस जंगली पौधे की तरह हो जाऊं। नहीं, वो जंगली पौधा आपको दबाए ना। परमेश्वर ने आपको एक अच्छे बीज की तरह बोया है, तो ऐसे जंगली पौधों से हम सावधान रहें, क्योंकि ऐसे जंगली पौधों में चूहे, कीड़े मकोड़े और बाकी दुष्टात्मा के काम रहते हैं। और जैसा वचन कहता है कि जब तक कटनी होनी है परमेश्वर दोनों को साथ में बढ़ने देता है, और जब कटनी होगी तब जो जंगली पौधे हैं वो कटकर आग में डाले जाएंगे। परमेश्वर का जो राज्य है या हमारा जो उद्धार है उसको हम हल्के में ना लें। हम ये ना सोचे वो भी तो जा रहा है तो मैं भी पहुंच ही जाऊंगा। आज जब मैं परमेश्वर से सुबह ये अभी वर्शिप में प्रेयर कर रही थी, परमेश्वर क्या ये वचन बांटना है, और तभी मैंने Bible खोला और मेरे सामने ये एक और वचन आया। आप अपने घर पे इस बाकी वचन को पढ़ सकते हैं, मैं इसमें से कुछ आयतें ही पढ़ूंगी। यिर्मयाह उसका दो उसके बीस से, यिर्मयाह दो उसका बीस। और मुझे ये पता भी नहीं था कि ऐसा एक वचन यिर्मयाह के अंदर है। क्योंकि बहुत समय पहले मैंने तेरा जुआ तोड़ डाला और तेरे बंधन खोल दिए, परंतु तूने कहा मैं सेवा न करूंगी। मैंने तुझे छुड़ा लिया, मैंने तेरे बंधन परमेश्वर कहता है तोड़ डाले, मगर तूने क्या कहा, मैं सेवा न करूंगी। और सब ऊंचे ऊंचे टीलों पर और सब हरे पेड़ों के नीचे तू व्यभिचारिन का सा काम करती रही। मैंने तो तुझे उत्तम जाति की दाखलता और उत्तम बीज करके लगाया था, फिर क्यों तुम मेरे लिए जंगली दाखलता बन गई? परमेश्वर का ये सवाल है, जो तेरे ऊपर बंधन थे मैंने तोड़ दिए, मैंने तुझे छुड़ा लिया, मैंने तुझे एक उत्तम हाई क्वालिटी का बीज, बोलते हैं ना, हाई क्वालिटी वाला बीज बोया था, फिर तू जंगली कैसे बन गई? आज ये सवाल परमेश्वर का यहाँ पर है। तो हम प्रार्थना करें, परमेश्वर ऐसे जंगली बीजों से परमेश्वर हमें बचाइए, हमें बढ़ने से ऐसी सोचें, ऐसी दुष्टात्माएं, ऐसे पौधे रोके ना। आइए हम प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। धन्यवाद देते हैं परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के वचन के लिए परमेश्वर। परमेश्वर हर तरीके का जंगलीपन परमेश्वर, हर तरीके का जंगलीपन का असर परमेश्वर, हर दुष्टात्मा का बीज परमेश्वर हमारे लाइफ से परमेश्वर हटने वाला बने परमेश्वर। परमेश्वर ऐसी कोई भी बातें, जंगली बातें परमेश्वर हमको बांध कर नीचे ना खींचे परमेश्वर।
मगर परमेश्वर तेरे लोग परमेश्वर जिस कामों के लिए तूने उन्हें बुलाया है परमेश्वर, उसी तरीके से बढ़ने वाले बने और फल लाने वाले बने परमेश्वर। परमेश्वर इस कलीसिया को, हम सबको परमेश्वर आपके हाथ में देते हैं। हम सबको अपने लहू के नीचे छिपा के रखिए। यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन।